नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंड अप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। प्रिया रमानी को दिल्ली की एक अदालत ने मानहानि मामले में बरी किया। दिशा रवि मामला, धर्म को मुद्दा बनाकर ध्यान भटकाने की कोशिश। उत्तराखंड त्रासदी, मरने वालों की संख्या बढ़कर हुई अंठावन, एक सौ अड़तालीस लोग अब भी लापता। चौथी और आखिरी खबर, कोरोना अपडेट। देश में 24 घंटों में 11,610 नए मामले, 100 मरीजों की मौत। दिल्ली की एक अदालत ने बुधवार को पूर्व केंद्रीय मंत्री एमजे अकबर द्वारा दायर आपराधिक मानहानि मामले में पत्रकार प्रिया रमानी को बरी कर दिया। रमानी ने अकबर पर 2018 में मीटू मूवमेंट के दौरान यौन उत्पीड़न का और आरोप लगाया था। एमजे अकबर द्वारा पत्रकार प्रिया रमानी के खिलाफ दायर किए गए मुकदमे में दिल्ली की अदालत ने प्रिया को बरी करते हुए कहा है कि उनके खिलाफ पूर्व केंद्रीय मंत्री की शिकायत साबित नहीं होती है। कोर्ट ने महिला पत्रकार के आर्टिकल और ट्वीट के कुछ कंटेंट को मानी हानिकारक माना है, लेकिन यह भी कहा है कि संविधान महिला को यह अधिकार देता है कि वो कभी भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपनी शिकायत कर सकती हैं। मानी हानि कहकर किसी महिला को शिकायत करने से रोका नहीं जा सकता और नहीं सजा दी जा सकती है। महिलाएँ अक्सर सामाजिक दबाव में शिकायत नहीं कर पाती। फैसले के बाद प्रिया रमानी ने कहा कि मैं पीड़ित हूं, लेकिन मुझे अदालत में एक आरोपी की तरह खड़ा कर दिया गया। मैं उन सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूं जिन्होंने मेरा साथ दिया, खासतौर से उन गवाहों का जो अदालत में आए और मेरे पक्ष में गवाही देने। इसके साथ ही उन्होंने अपनी वकील Rebbeca John और उनकी टीम का भी शुक्रिया किया जिन्होंने उन पर और इस कॉज पर भरोसा किया। बुधवार 17 फरवरी को ट्विटर और फेसबुक पर कुछ लोगों ने दावा किया कि बेंगलुरु स्थित जलवायु कार्यकर्ता दिशा रवि ने अपनी ईसाई पहचान छिपा ली है और उनका पूरा नाम दिशा रवि जोसेफ है। दिशा रवि को दिल्ली पुलिस ने शनिवार को बेंगलुरु से गिरफ्तार किया था। दिशा पर आरोप है कि उन्होंने कथित तौर पर किसान आंदोलन से जुड़ी एक टूलकिट को सोशल मीडिया पर साझा की थी। इस टूलकिट को इससे पहले 18 साल की अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कार्यकर्ता Greta Thunberg ने किसान आंदोलन का समर्थन करते हुए साझा किया था। इस गिरफ्तारी पर सवाल उठ रहे हैं और लगातार दिशा की तुरंत रिहाई की मांग उठ रही है। इन सबके बीच दिशा के धर्म को मुद्दा बनाना काफी अटपटा और गैर जरूरी कदम है। आइए देखते हैं वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का इस पर क्या कहना है।
आज एक पूरा का पूरा प्रचार तंत्र दिशा रवि के पीछे पड़ गया। 21 साल की दिशा रवि, उसका दोष यह था कि उसने एक टूल किट शेयर किया। उसका दोष यह था कि उसने Greta Thunberg, जो कि क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, जलवायु परिवर्तन से जुड़ी कार्यकर्ता हैं, उसके साथ उसने बातचीत की। उसका दोष सिर्फ इतना है।
और उसके खिलाफ पूरा प्रचार तंत्र लग गया है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि देश की नाक दरअसल काट कौन रहा है। सबसे पहले दोस्तों ये स्क्रीनशॉट देखिए, ये ऑल्ट न्यूज के पत्रकार जुबैर ने अपने ट्विटर हैंडल में शेयर किया है। इसके मुताबिक अब एक प्रचार चलाया जा रहा है दिशा रवि के बारे में कि दिशा रवि दरअसल एक ईसाई हैं। दिशा रवि का सही नाम है दिशा रवि जोसेफ। अब आप सोच सकते हैं भारतीय जनता पार्टी का जो प्रचार तंत्र है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई से ज्यादा तो कुछ सोच नहीं सकता है। अब उन्होंने क्या किया होगा, 24-25 घंटे लगाए होंगे दिशा के इस्लाम के साथ लिंक्स ढूंढने के लिए। अब जब वो नहीं मिला तो दिशा रवि को उन्होंने दिशा रवि जोसेफ बता दिया है, जबकि हकीकत क्या है मैं आपको बतलाना चाहता हूं। दिशा रवि का नाम क्या है पूरा? दिशा रवि का नाम है दिशा अनप्पा रवि। उनकी मां का नाम है मंजुला नंजैया, पिता का नाम है रवि, और इसलिए उनका नाम हुआ दिशा अनप्पा रवि। और क्या आप जानते हैं कि दिशा जिस समुदाय से आती हैं वो आती हैं लिंगायत समुदाय से, वो लिंगायत जो भारतीय जनता पार्टी का जबरदस्त समर्थक है कर्नाटक के अंदर। और कुछ खबरें यह भी बतला रही थीं कि दिशा के मां-बाप जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं। तो यह तो बात तय हो गई कि दिशा रवि जो हैं वो ईसाई नहीं है, मगर उसके जरिए क्या पता चल रहा है कि जब इन लोगों के पास तर्क नहीं होते हैं। देखो, दिशा रवि को इन्होंने गिरफ्तार तो कर लिया, मगर मैं दावे के साथ कह सकता हूं अगर न्यायिक प्रक्रिया में किसी तरह की कोई अड़चन नहीं आई, अगर सरकार ने अपनी ताकत का बेजा इस्तेमाल नहीं किया, तो दिशा रवि पाक साफ होकर रिहा हो जाएंगे, दोषमुक्त होकर रिहा, रिहा हो जाएंगे।
तपोवन टनल से मंगलवार को दो और शव बरामद किए गए, जहां लगातार दसवें दिन उत्तराखंड के चमोली जिले में बाढ़ के बाद मजदूरों के फंसे होने की आशंका थी। एक अधिकारी ने कहा कि चमोली आपदा में मृत्यु की पुष्टि अब अंठावन हो गई है और अन्य 148 लोग अब भी लापता हैं। राष्ट्रीय थर्मल पावर कॉरपोरेशन के तपोवन विष्णुगढ़ परियोजना स्थल पर टनल से 11 शव बरामद किए गए, जहां शुरू में लगभग 30 लोगों के फंसे होने की आशंका थी। इसी बीच चमोली के मुख्य चिकित्सा अधिकारी जीएस राणा ने एक वीडियो बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि हिमनद आपदा में मारे गए सभी लोगों को शारीरिक चोटें आई थी। कीचड़ और पानी उनके फेफड़ों में प्रवेश कर जाने से उनकी मृत्यु हुई। 16 फरवरी तक अब तक बरामद सभी अंठावन शवों को पोस्टमार्टम किया गया और मैंने रिपोर्ट देखी है। उन सभी की मौत उनके शरीर पर लगी चोटों, कीचड़ और पानी उनके फेफड़ों में जाने से हुई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 17 फरवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 11,610 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से 100 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित 11,833 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 323 मामले कम हुए हैं।
देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ नौ लाख सैंतीस हजार तीन सौ बीस हो गई है, जिनमें संक्रमण के कारण एक लाख पचपन हजार नौ सौ तेरह मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव तीन दो फीसदी यानी एक करोड़ छह लाख चौवालीस हजार आठ सौ अंठावन मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव दो चार फीसदी यानी एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ उनचास रह गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक नवासी लाख निन्यानवे हजार दो सौ तीस लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है, जिनमें से दो लाख छिहत्तर हजार नौ सौ तिरालीस लोगों को वैक्सीन पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंड अप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।